आप सभी साथियों को मेरा नमस्कार। दोस्तों, एक गुड न्यूज है आप सभी के लिए और आप जानते हैं कि वर्ष में कर्मचारियों को दो बार महँगाई भत्ते का लाभ दिया जाता है। यहाँ पहली वृद्धि की बात करें तो जनवरी में होती है और दूसरी वृद्धि की बात करें तो उसी वर्ष की जुलाई माह में इसका लाभ दिया जाता है। यहाँ पे जनवरी 2023 के लिए चार प्रतिशत बढ़े हुए डीए की घोषणा केंद्र सरकार ने कर दी थी और इस संदर्भ में केंद्रीय कर्मचारियों का इसका लाभ मिल भी रहा है, लेकिन राज्य सरकारों ने अभी इसकी घोषणा नहीं की थी। और अच्छी खबर यह है कि सीएम योगी आदित्यनाथ जी ने कल सोमवार देर शाम यहाँ पे डीए और डीआर वृद्धि की फाइल को अनुमोदित कर दिया है। अब ये तय हो चुका है कि जो चार फीसदी की वृद्धि है, इसके साथ आपका महँगाई भत्ता जो अड़तीस फीसदी वर्तमान में है, ये बढ़कर बयालीस फीसदी हो जाएगा। और ऐसे में इस फैसले से 16 लाख राज्य कर्मचारियों और करीब 12 लाख पेंशनर्स को फायदा मिलेगा। तो इस तरह से यहाँ दोस्तों शासनादेश तो अभी जारी नहीं हुआ है, लेकिन निश्चित तौर पे आज से कल में शासनादेश भी जारी होने की उम्मीद है। और ये मुहर लग चुकी है एक तरह से कि मई माह के वेतन के साथ नगद भुगतान आपके वेतन के साथ किया जाएगा। अब दोस्तों आइए हम ये जानते हैं कि ये जो चार प्रतिशत का महँगाई भत्ता बढ़ाया जा रहा है तो आपके वेतन में कितनी वृद्धि हो जाएगी। एक सरल कैलकुलेशन से ये जानते हैं कि किस प्रकार से आप भी जान पाएंगे कि आपका वेतन इस चार प्रतिशत बढ़े हुए महँगाई भत्ते से कितना बढ़ जाने वाला है। तो आइए दोस्तों इसे देख लेते हैं। दोस्तों इस कैलकुलेशन को करने के लिए सबसे पहले आपको अपना मूल वेतन जानना होगा, जिसे आप बेसिक पे कहते हैं। यदि आपको नहीं मालूम है तो सीधे आप मानव संपदा पोर्टल पर लॉगिन कीजिए। लॉगिन करने के बाद पेरोल मॉड्यूल में जाइए और वहां पर आप अपने सैलरी स्लिप को डाउनलोड कर लीजिए। तो वहां सैलरी स्लिप में स्पष्ट तौर पे बेसिक पे अर्थात मूल वेतन लिखा है, वही आपका मूल वेतन होगा। अब दोस्तों आइए एक उदाहरण से इस बात को समझते हैं। मान लीजिए हमारा मूल वेतन पचास हजार रुपये है। आप अपना मूल वेतन देख लीजिए कि आपका कितना होगा और यही प्रक्रिया करते जाइए। तो मेरा मूल वेतन मान लीजिए पचास हजार रुपये है, इसमें चार प्रतिशत की वृद्धि हुई तो हम पचास हजार में चार का गुणा कर देंगे और इसमें सौ का भाग लगा देंगे। तो इस तरह से सौ का भाग लगाने के बाद जो प्राप्त होगा वो दो हजार रुपये होगा। यानी कि यदि आपका मूल वेतन पचास हजार रुपये है और ये चार प्रतिशत महँगाई भत्ता दिया जाता है तो आपका दो हजार रुपये वेतन बढ़ जाएगा। ठीक इसी प्रकार से आप भी इसमें मूल वेतन अपना डालिए और प्रक्रिया यही कीजिए तो आपका भी पता चल जाएगा कि आपका चार प्रतिशत की वृद्धि का प्रभाव आपके वेतन पर कितना पड़ने वाला है। यहाँ पे दोस्तों हम आपको बता दें कि जिन साथियों का जीपीएफ या एनपीएस कटता है तो उनका दस प्रतिशत इसमें से कटेगा, जो कि एनपीएस या जीपीएफ खाते में जाएगा। तो यहाँ पे हम आपको बता दें कि दो हज़ार रुपये आपकी बढ़ोतरी हो रही है तो दो हज़ार में दस प्रतिशत यानी कि दस का गुणा कर दीजिए और सौ का भाग लगा दीजिए, तो इस तरह से दो सौ रुपये प्राप्त होंगे। अब दोस्तों ये जो दो सौ रुपये हैं ये आपके जीपीएफ या फिर एनपीएस खाते में चले जाएंगे। इस प्रकार से दो हज़ार में से ये दो सौ रुपये घटा दीजिए तो बनते हैं अट्ठारह सौ रुपये। इस प्रकार से आपके वेतन के साथ नगद भुगतान के रूप में यह अठारह सौ रुपया जुड़ जाएगा और आपके वेतन में ये अठारह सौ रुपये नगद रूप में मई माह के वेतन के साथ दिया जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर एक बात और स्पष्ट कर देना चाहेंगे यहाँ पे जो चार प्रतिशत की महंगाई भत्ते में वृद्धि है, इसको देने का आदेश जनवरी 2023 से हुआ है और ऐसे में आपको मई माह से दिया जा रहा है। तो इस तरह से आप देखें तो जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल कुल मिला के चार महीने का आपका ड्यू होता है। तो ऐसे में इन चार महीने का जो आपका डीए बकाया है वो एरियर के रूप में आपको भुगतान किया जाएगा। ऐसे में यदि आपके वेतन में दो हज़ार रुपये बढ़ते हैं तो कुल मिला के आठ हज़ार का एरियर बनेगा। और यदि आप इस धनराशि में से दस प्रतिशत एन पी एस या फिर जी पी एफ कटौती को घटा दें तो अट्ठारह सौ रुपये के हिसाब से चार महीने का एरियर बहत्तर सौ रुपये हो जाएगा। तो दोस्तों उम्मीद है कि आप भी अपने मूल वेतन के हिसाब से ठीक इसी प्रकार से गणना कर पाएंगे और ये जान पाएंगे कि जो चार प्रतिशत का महंगाई भत्ता ये बढ़ा है ये आपके वेतन में कितने रुपए की वृद्धि करेगा। तो दोस्तों ये रहा छोटा सा अपडेट आप सभी के लिए। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को अभी सब्सक्राइब नहीं किया तो इस वीडियो के नीचे लिखे सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ऑल वाले ऑप्शन के साथ, ताकि मेरे लेटेस्ट वीडियोज के नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम आपको मिलते रहें। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।